The nation talk में आपका स्वागत है। मैं Imtiyaz Patel. आज हम बात करेंगे क्रिकेट के एक प्रतिभाशाली खिलाड़ी Sarfaraz Khan. जी हाँ, Sarfaraz Khan की अगर मैं बात करूं तो इनका जन्म 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था, मतलब कि अभी फ़िलहाल वो 24 साल के हैं। मगर बहुत ही कम उम्र में इन्होंने दिखा दिया था कि वो किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं क्रिकेट के अंदर। तो मैं आपको उनके बारे में ब्रीफ बताऊंगा। मगर सबसे पहले अगर बात करें डोमेस्टिक में, अब तक इन्होंने दो हज़ार आठ सौ बयानवे रन बना चुके हैं तियालीस इनिंग में, जिसमें दस हंड्रेड मतलब टेन हंड्रेड्स है और आठ पचास बार लगा चुके हैं। अगर मैं आपको बात करूं बड़े मैचेस की, तो रणजी ट्रॉफी 2022 के फाइनल में इन्होंने शतक लगा दिया, इन्होंने दुलीप ट्रॉफी के फाइनल में शतक लगा दिया और इन्होंने फ़िलहाल जो फ़िलहाल जो अभी Irani cup चल रहा है तो इन्होंने पहले ही इनिंग में शतक अब तक लगा दिया है और नाबाद है, 125 रन बनाकर नाबाद है सौराष्ट्र के खिलाफ Irani cup जो फिलहाल चल रहा है उसके अंदर बात करें तो आज के दिन की शुरुआत अगर हो दूसरे इनिंग की तो उस वक्त अठारह पे तीन विकेट गंवा चुकी थी रेस्ट ऑफ इंडिया, मगर उस वक्त बल्लेबाजी के लिए आए Sarfaraz Khan और सारे क्रिकेट पंडिट्स का मुंह बंद कर दिया, क्योंकि काफ़ी टफ विकेट थी। सौराष्ट्र की टीम 98 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। सभी को लग रहा था कि काफ़ी आज के ही दिन में दो इनिंग समाप्त हो जाएगी, मगर Sarfaraz Khan ने सबको मुंह तोड़ जवाब दिया और अच्छी तगड़ी बल्लेबाजी की। फिलहाल 125 रन बनाकर नाबाद है। और मैं आपको बात करूं तो इन्होंने इंडिया अंडर 19 खेला हुआ है, मुंबई के लिए रणजी ट्रॉफी खेलते हैं, आरसीबी के लिए आईपीएल में खेल चुके हैं, यूपी के लिए भी खेल चुके हैं, वो पंजाब किंग्स के लिए भी खेल चुके हैं और इंडिया ए के लिए फ़िलहाल खेले थे वो, दिल्ली कैपिटल्स आईपीएल की टीम में भी खेल रहे हैं और वेस्ट जोन की तरफ से वो प्रेजेंट कर चुके हैं। और साथ में फ़िलहाल जो अभी Irani cup चल रहा है, मतलब कि रेस्ट ऑफ इंडिया के लिए फ़िलहाल खेल रहे हैं। सत्रह साल की उम्र में मुंबई के लिए रणजी ट्रॉफी में इन्होंने अपना आगाज़ किया, मतलब एक सबसे कम उम्र के अंदर इन्होंने रणजी ट्रॉफी की शुरुआत कर दी। और अंडर 19 वर्ल्ड कप की अगर मैं बात करूं तो इन्होंने 211 रन बनाए थे, जिसमें 70 की एवरेज और 105 का स्ट्राइक रेट, मतलब कि धुआंधार बल्लेबाजी करना जानते हैं। अच्छे शॉट इनके पास है, अच्छे स्ट्रोक इनके पास है और फिलहाल तो इन्होंने तहलका मचा रखा हुआ है डोमेस्टिक क्रिकेट में, जिसको हम रन मशीन कह सकते हैं। इनको रोकना फिलहाल नामुमकिन जैसा है। अगर मैं आपको बात करूं किस तरह से वो हाईलाइट में आए तो 12 साल की उम्र में 12 साल की उम्र में जब इन्होंने हैरी शील्ड के लिए डेब्यूट किया, मतलब उनकी शुरुआत हुई, उस वक्त इन्होंने चार सौ उनचालीस रन जड़ दिए। इतने तगड़े बल्लेबाज वहीं से लोगों को मालूम हो गया था कि ये बहुत बड़ा नाम कमाएगा और फिलहाल हम देख रहे हैं। उनके फादर नौशाद, वो खुद भी इनको कोचिंग करते थे, जिसने उन्होंने इकबाल अब्दुल्ला को भी कोचिंग किया हुआ है। तो और मैं बात करूं तो ये यंगेस्ट फीचर भी रहे हुए हैं, मतलब आईपीएल 2015 आरसीबी ने इनको एक यंगेस्ट के तौर पर इनका चयन हुआ था। तो ये Sarfaraz Khan जो आने वाले टाइम में सेंसेशनल, और मैं ज़रूर से कह सकता हूँ ये बहुत ही कम वक्त में जब भी हिंदुस्तान टेस्ट क्रिकेट खेलेगा तो इनका चयन होना हंड्रेड परसेंट मैं श्योर मान रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने काफ़ी अच्छा योगदान डोमेस्टिक में दिया है और काफ़ी सारे इनके पास एक्सपीरियंस भी है, इतना सारा क्रिकेट खेले हैं। तो ये एक बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ा उभरता सितारा जो हिंदुस्तान को आने वाले टाइम में टेस्ट क्रिकेट में और आज जो टी ट्वेंटीज़ में भी इनको मौका मिलता है या तो फिर ओडीआई में भी, क्योंकि अब टफ कंपटीशन है, काफ़ी सारे हमारे पास खिलाड़ी है, आईपीएल खेलने के बाद जो काफ़ी सारा प्लेटफॉर्म हमारे पास रेडी है। तो ये थे Sarfaraz Khan. इसी तरह से एक नई पर्सनालिटी के साथ आपके साथ ज़रूर जुड़ेंगे हमारे अगले एपिसोड में। Thank you very much. और हमारे चैनल से आप जुड़ते रहिए, आप सोशल मीडिया माध्यम से भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। फेसबुक हमारे पेज को लाइक करिए, यूट्यूब हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, इंस्टाग्राम पे आप हमको फॉलो कीजिए, लिंक्डइन पे आप हमको फॉलो कीजिए। ये सारा पूरा प्लेटफॉर्म हमारे पास है। ट्विटर ज़रूर से ना भूलिए, ट्रेंडिंग प्रोफेशनल के तरीके से आप हमको फॉलो करके आप अपना फीडबैक भी हमको दे सकते हैं। Thank you very much, stay tune.